आप जो इस वीडियो में चिक्स देख रहे हैं उनको जो समस्या आई है वो आई है Brooding ammonia की वजह से। तो उसके कारण बर्ड है वो अच्छे से सांस नहीं ले पाता। तो हम अपने Brooding में क्या-क्या चेंज कर सकते हैं, कैसे Brooding मैनेजमेंट को और अच्छा कर कर इस समस्या से अपने बर्ड्स को राहत हम दे सकते हैं। तो किसान भाइयों, आप सभी जानते ही हैं कि जब हमारे फार्म पर चिक्स पहुंचता है तो हमारी कोशिश यही रहती है कि किसी वजह से हमारा जो चिक्स है वो जो चूज़ा है वो सर्दी ना खा जाए, ठंडी ना खा जाए। तो इसके लिए जो है हम उनको एक टेम्परेचर जो बत्तीस से लेकर तैंतीस डिग्री सेल्सियस का होना चाहिए वो देने की कोशिश करते हैं। तो बहुत से फार्मर्स ऐसे हैं जिनके फार्म पर टेम्परेचर मीटर नहीं लगा रहता है, तो वो बिल्कुल अंदाजे से ही ये टेम्परेचर सेट करते हैं और कई हालात में ये जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इसके कारण है बर्ड को सांस लेने में दिक्कत आने लग पड़ती है, क्योंकि एक तो Brooding एरिया वैसे ही कम होता है और उसमें बहुत से जो चिक्स है वो सांस ले रहे होते हैं, वो वही ऑक्सीजन बार-बार अंदर बाहर करते रहते हैं। कहने का मतलब है कि बर्ड को फ्रेश एयर मिलती ही नहीं है। और जो दूसरी समस्या जो उनके नीचे से हो रही होती है कि जो उनके नीचे हमने लीटर डाला होता है, बिछावन डाली होती है, वो कम स्पेस होने की वजह से जल्दी से गीली हो जाती है। तो गीला होने के कारण है वो आपके Brooding एरिया में जो ammonia है वो ज़्यादा बनने लगती है। अब हम बात कर लेते हैं कि आपने अपने फार्म पर जो चिक्स डाला हुआ है और आपके यदि फार्म पर ये समस्या आ जाती है Brooding ammonia को लेकर, तो आप बिना कोई मेडिसिन चलाए कैसे अपने बर्ड को इससे आज़ादी दिला सकते हैं। तो आपको मैं पहले बता चुका हूं कि आपने जो काम करना होता है कि उनका जो वेंटिलेशन है, हवा का निकास है आपके Brooding एरिया में, वो अच्छा होना चाहिए। तो इसमें जो पर्दे हैं वो बिल्कुल अहम भूमिका निभाते हैं। तो पर्दा जो ऊपर की तरफ से थोड़ा सा आपको खुला रखना होता है कि थोड़ा सा जो हवा का फ्लो है वो जो भीतर भी जाए आपके Brooding एरिया में, बर्ड को जो है फ्रेश एयर मिले और जो ammonia है अंदर बन रही है वो भी बाहर निकले। और दूसरा काम क्या कर सकते हैं आप कि यदि आपके फार्म पर ये दिक्कत आ गई है तो चिक्स के नीचे का लीटर है, आप ये नोटिस करेंगे कि जो ऊपरली सतह रहती है वो बिल्कुल बुरी तरह से गीली हो जाती है, तो आप उस लीटर को चेंज कर सकते हैं। यदि आप दोनों ये काम कर लेते हैं तो आराम से बिना कोई मेडिसिन चलाए ये जो समस्या है आपके एक आधे दिन में जो है पूरी तरह से चली जाती है। अब वो किसान भाई जो जिन्होंने अपने फार्म पर चिक्स नहीं अभी छोड़ा है, Brooding की तैयारी कर रहे हैं, तो वो क्या करें? तो वो उन्होंने जो पहले दो मैंने काम बताए हैं वो तो करना ही है, साथ में आपने क्या करना है कि जब आप चिक्स के आने से पहले उनके नीचे जो लीटर डाल रहे होते हैं तो उस बिछावन में आपने लगभग तीन के जी, यदि आप एक क्विंटल उनके नीचे है वो बिछावन डाल रहे हैं, चाहे वो लकड़ का बुरादा है चाहे चावल की छाल, तो उसमें आपने तीन किलो यानी कि तीन के जी आपने उसमें डालनी है चूना और तीन के जी आपने डालना है उसमें फिटकरी। तो ये बिल्कुल पाउडर फॉर्म में होने चाहिए, इसमें कोई डली नहीं होनी चाहिए। और फिटकरी का लीटर में मिक्स कर कर यदि हम यूज़ करते हैं तो इससे जो है हमारे फार्म पर गीले लीटर और अमोनिया की जो दिक्कत है वो हमारे फार्म पर ज़्यादा नहीं आती है। क्योंकि जब हम Brooding या अपने फार्म के भीतर जाते हैं तो यदि हमारे आँखों में कुछ जलन होती है, हमें फार्म पर होमस महसूस होता है, थोड़ी सांस लेने में दिक्कत आती है, तो यही कारण रहते हैं Brooding ammonia को लेकर। तो इसमें जो कर्टन है, जैसे मैं पहले आपको बता चुका हूं कि बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं। तो Brooding में जो आपने पर्दे लगाने होते हैं वो इस तरह से आप इसका अरेंज कर सकते हैं कि ऊपर की तरफ से आपने थोड़ा सा पर्दा है वो खुला रखना होता है, तो नीचे से और साइड से सुबह शाम आप पर्दे मत उठाएं। तो ऐसे आप पर्दे रख सकते हैं क्योंकि अमोनिया है वो बिल्कुल हल्की गैस रहती है और फार्म के ऊपर की तरफ बिल्कुल ये रहती है। तो ऐसा करने से जो है आपके फार्म पर जितना भी होमस बना है, गैस बनी है, वो बाहर निकल जाएगी। और दूसरा क्या करना है कि जिस तरफ से आपके फार्म के भीतर धूप जाती हो तो दोपहर के समय जब ठंडी हवाएं ना चल रही हो तो उस तरफ का आपने पर्दा है वो थोड़ा समय के लिए उठाना होता है। तो जिन भाइयों का ज़्यादा मैनेजमेंट पर यकीन नहीं है तो वो मेडिसिन पर यदि यकीन ज़्यादा करते हैं तो इसके लिए जो आप मेडिसिन चला सकते हैं, आप सभी किसान भाइयों के फार्म पर ये हमेशा रहती है, ये है किसान भाइयों नीला थोथा कॉपर सल्फेट, तो इसको आप चला सकते हैं। तो कहने का मतलब है कि इसकी जो डोज है वो आपने जो हमारी 50 केजी की फीड का बैग रहता है उसमें आपने 25 से लेकर 30 ग्राम तक ये जो आप नीला थोथा देख रहे हैं, कॉपर सल्फेट देख रहे हैं, इसको मिक्स कर कर दो दिन तक अपने बर्ड में चला सकते हैं। साथ में आप सभी को मैं ये भी बताना चाहता हूं कि यदि Brooding ammonia ज़्यादा समय तक रहता है तो आगे जाकर ये जो पोल्ट्री की एक डिजीज़ है एसआईटी, जिसमें बर्ड के भीतर पानी भरने लगता है, उसका ये जो रूप धारण कर सकती है। और यदि आप मैनेजमेंट पर अच्छे से काम करना स्टार्ट कर देते हैं तो ये दिक्कत है जल्दी से आपके फार्म से चली जाती है। तो ज़्यादा इसके लिए आपको एंटीबायोटिक चलाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये सीआरडी नहीं है। लेकिन यदि ज़्यादा समय तक सांस की दिक्कत उनमें रहती है तो आगे जाकर ये ऐसी बीमारी का जो रूप धारण कर सकती है।
यदि इस वीडियो में मेरी दी गई जानकारी आपको अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। Sunny Poultry पर पहली बार आए हैं तो Sunny Poultry को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम Sunny Poultry पर ऐसी ही आपको जो पोल्ट्री से इंटरेस्टेड जो इंटरेस्टिंग जानकारी है वो हम आप सभी किसान भाइयों के साथ शेयर करते ही रहते हैं। आप सभी किसान भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद।